नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुरजीत श्यामल और आप देख रहे हैं WorkerVoice.in. आज हम बात करेंगे PF के बारे में, PF Act होता क्या है और उसके बारे में कुछ बेसिक चीज़ जिसकी जानकारी हर कर्मचारी को होना चाहिए। जैसा कि हमने आपको पहले बताया था कि हम कोशिश करेंगे आपसे जुड़ी हर खबर के साथ बीच-बीच में आपसे जुड़ा जो Information है जिसकी आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, कहीं आपको नहीं मिलेगा। और आपको जानना इसलिए भी ज़रूरी है कि अगर आपको पता होता है तो आपको बहुत सारे बेनिफिट मिलते हैं और आपको अगर पता नहीं होता है तो बहुत सारे बेनिफिट से आप वंचित रह जाते हैं। इसी के कारण ये हमारा चैनल भी है, हमारा ब्लॉग भी है, जो कि बिल्कुल आपके लिए सिंपल भाषा में हम आपको जो भी जानकारी है वो उपलब्ध कराते हैं। अगर हमारी Information केवल आप तक जाके रुक जाएगी तो उसका कोई माने मतलब नहीं रहेगा। हमारी जो Information है आपके द्वारा देश के अलग-अलग हिस्सों में काम करने वाले तमाम वो वर्कर जिनको इसकी ज़रूरत है उस तक पहुंचना है। जैसे कि मेरी जिम्मेवारी बनती है आप तक Information देने की, वैसे ही आपकी जिम्मेवारी बनती है आप इसको अधिक से अधिक शेयर करें, अपने साथियों के साथ इसके बारे में बताएं। जब तक वो इसको जानेंगे नहीं, पढ़ेंगे ही नहीं, तो मांग ही नहीं उठेगी। और इसके लिए हर एक वर्कर को जागरूक होना होगा उनके हक और अधिकारों के। इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए हम जानते हैं PF के बारे में। जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इसको सब्सक्राइब कर लें और इसका जो बेल आइकन है उसको ज़रूर क्लिक करें, ताकि हम इस चैनल पे जो भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। और हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो आइए हम इसको स्टेप बाय स्टेप जानते हैं। आप चाहे किसी सरकारी, गैर सरकारी या कंपनी में काम कर रहे हैं तो आपको PF की जानकारी होगी। PF जो होता है हर कर्मचारी का हक होता है और इसको जॉब ज्वाइन करते समय ही इसका बेनिफिट आपको मिलने लगता है। लेकिन PF का पूर्ण लाभ लेने के लिए आप PF के अकाउंट से खाता खुलते ही बैंक का अकाउंट, उसके अलावा जो आपका मोबाइल नंबर है उसको ज़रूर ऐड करें, ताकि इसका जो है बेनिफिट आपको मिलता रहे। बेनिफिट ये मिलेगा कि मोबाइल नंबर अगर आपका अटैच होगा तो जिस तरह से आपका हर महीने एम्प्लॉयर जो है आपके अकाउंट में पैसे डालेगा तो उसका मैसेज आपके नंबर पे आता रहेगा। उससे कम से कम धोखाधड़ी की संभावना कम हो जाएगी। सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि PF होता क्या है, इसका फुल फॉर्म क्या होता है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि PF को EPF भी कहते हैं, जिसका फुल फॉर्म होता है E, E for employee, P for provident और F for fund, employee provident fund यानी कि कर्मचारी भविष्य निधि। यह एक तरह का निवेश है। अब आइए हम इसको समझते हैं। ये जो है किसी सरकारी या गैर सरकारी में काम करने वाले या फिर कंपनी में काम कर ले करने वाले कर्मचारियों के जो अकाउंट में है, एक तरह से मासिक निवेश है, जिसमें कि एक्ट के अनुसार कंपनी क्या करती है, कुछ पैसे आपके अकाउंट से डिडक्ट करती है और जितना पैसे आपके अकाउंट से डिडक्ट करती है उतना पैसे ही वो खुद के अकाउंट से आपके अकाउंट में जमा करती है। ये जो होता है आपके परिवार के बुरे वक्त में काम आने के लिए होता है। ऐसे तो PF के बारे में मोटे तौर पे हर कोई जानते होंगे, लेकिन इसमें जो हम जानकारी दे रहे हैं कुछ अलग तरह की जानकारी दे रहे हैं जो कि हर कर्मचारी के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकता है। अब सवाल आता है कि कंपनियों के लिए EPFO का क्या कानूनी प्रावधान है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, आपकी कंपनी में 20 या 20 से अधिक कर्मचारी काम करते हैं तो आपका जो कंपनी है वो इसके दायरे में आता है। अभी बीच में कुछ 10 का भी नियम आया है, उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, लेकिन हम पहले इसको जान लेते हैं। इसमें क्या होता है, आपकी कंपनी को EPFO के तहत रजिस्टर्ड करना होता है, जिस तरह की ESI में होता है। फिर आप कर्मचारियों का अलग अलग अकाउंट खोलना होता है। यह एक तरह का रिटायरमेंट बेनिफिट है। इसमें एम्प्लॉय की तरफ से भी और एम्प्लॉयर दोनों की तरफ से योगदान होता है, जो कि लगभग बराबर बराबर होता है। यानी कि जितना आप जमा करते हैं उतना कंपनी भी जमा करती है, जो कि आपका डबल हो जाता है। अब एक सवाल आता है कि क्या EPF के खाते में हम नॉमिनी रजिस्टर्ड करा सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल रजिस्टर्ड करा सकते हैं और बिल्कुल आप रजिस्टर्ड करा के रखें, ताकि अगर किसी कर्मचारी की आकस्मिक मृत्यु हो जाती है, कोई दुर्घटना हो जाती है, तो कम से कम आपका जो पैसा है आपके नॉमिनी को मिले। नहीं तो उस स्थिति में क्या हो सकता है, प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है। अब सवाल ये आता है कि हमारी जो सैलरी है वो पंद्रह हज़ार से अधिक है, ऐसी स्थिति में क्या प्रावधान होगा? पंद्रह हज़ार या पंद्रह हज़ार से अधिक है तब आप PF के दायरे में नहीं आते, यानी कि उसके बाद आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कटाना चाहें या ना कटाना चाहें। लेकिन उससे कम वालों के लिए PF अनिवार्य है, यानी कि ज़रूरी है, उनको हर हाल में PF कटवाना पड़ेगा। लेकिन जिनकी सैलरी पंद्रह हज़ार से अधिक है उनके इच्छा पे डिपेंड करता है कि वो कटवाएंगे कि नहीं कटवाएंगे। अभी एक लाइव मिंट के खबर के अनुसार इक्कीस हज़ार तक की लिमिट करने की बात चल रही थी, लेकिन इसके बारे में अभी कोई खबर नहीं है। ऐसे अभी एक सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर भी आया था जिसमें माननीय कोर्ट ने कहा था कि जो PF जो है बेसिक और स्पेशल अलाउंस मिला करके डिडक्ट होना चाहिए। उसके बारे में हमने पीछे बताया था। इसके बारे में अगर कोई अन्य जानकारी आएगी तो हम ज़रूर बताएंगे। अगर आप उस जानकारी को सुनना चाहते हैं तो इस आई बटन को क्लिक करके हमारा वीडियो देख सकते हैं। इसके बाद ये आता है कि हमारा पंद्रह हज़ार अभी सैलरी था, अभी हमारा पंद्रह हज़ार से सोलह हज़ार हो गया इंक्रीमेंट वगैरह लगने के बाद। तो इस स्थिति में हमारा PF का क्या होगा? आपकी जानकारी के लिए बता दूं, पंद्रह हज़ार से अधिक भी सैलरी हो जाती है तो ऑप्शनल है, लेकिन एक बार आप PF स्कीम में चले गए, यानी कि आपका PF का अकाउंट खुल गया, तब आप इसमें से बाहर नहीं आ सकते हैं, तब आपको कंटिन्यू करना होगा इसको। इसके बाद आपको बता दूं कि PF का जिनका अकाउंट है उनके लिए एक पेंशन का भी स्कीम है। अब इसके बारे में हम थोड़ा गहराई से जानते हैं। EPF और ईपीएस, जिसे हम EPF कहते हैं, वह दरअसल EPF और ईपीएस दोनों आइटमों का मिक्सचर है। ईपीएस का मतलब हुआ एम्प्लॉय पेंशन स्कीम और EPF का मतलब हो गया Employee Provident Fund. में हमारी सैलरी का 12% कटता है, वह पूरा का पूरा EPF में जमा होता है, जबकि कंपनी यानी कि एम्प्लॉयर जो कि 12% योगदान करता है, उसमें से 8.33 फीसदी जो रकम है वो पेंशन स्कीम यानी कि EPF में जमा होता है, बाकी का 3.67 फीसदी जो है वो EPF में जमा होता है। और यह जो पेंशन की रकम है जब आप अंठावन साल के हो जाएंगे तभी आपको मिलेगा, उससे पहले नहीं मिल सकता है। लेकिन उसके लिए कम से कम 10 साल का कंट्रीब्यूशन ज़रूरी है। और ये जो 10 साल का कंट्रीब्यूशन हो सकता है किसी एक कंपनी में आप काम करके पूरा कर दें या फिर अलग-अलग कंपनियों में। इसके लिए क्या करना होगा, अगर आप इस कंपनी में काम कर रहे हैं, आपका जो PF का अकाउंट है, आप दूसरी कंपनी में जाते हैं तो आपको उसी में अटैच कराना होगा, जिससे कि आपको इसका लाभ मिल सकेगा। 10 साल से अगर कम है तो शायद इसका लाभ आपको ना मिल पाए। इसके बारे में आप डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा हमारे ब्लॉग का, W W WorkerVoice.in, वहाँ जा कर के आप पढ़ सकते हैं। उस पर इसके बारे में पूरा डिस्क्राइब करके लिखा हुआ है। और अगर उससे संबंधित कोई भी सवाल होगा तो उसके नीचे कमेंट बॉक्स मिलेगा, उसमें आप लिख करके भी पूछ सकते हैं। अब आगे हम जानते हैं। इसके बाद एक सवाल आता है कि क्या EPF खाता धारकों को इंश्योरेंस की सुविधा दी जाती है? तो जी हाँ, EPF खाता धारकों के लिए इंश्योरेंस की भी सुविधा दी गई है, जिसके तहत एम्प्लॉयर एम्प्लॉई के सैलरी यानी कि बेसिक से 0.5% का डिडक्शन होता है और जिसका जो बेनिफिट है वो कर्मचारी को मिलता है। अब अंत में सवाल ये आता है कि हमारा PF का जो पैसा है वो कट रहा है तो जमा हो रहा है कि नहीं हो रहा है, इसकी पता हम कैसे करेंगे। पहले क्या होता था, कंपनी जो है हर महीने कर्मचारी के अकाउंट से PF का पैसे डिडक्ट करती थी और छः महीना के बाद वो जमा कराती थी, जिसके बारे में पता करना बहुत ही मुश्किल था, जिसको कि हम देसी भाषा में कह सकते हैं जूता घिसने वाली बात। लेकिन जब से EPF का यूएएन यानी कि यूनिवर्सल अकाउंट नंबर आ गया है, एम्प्लॉयर को क्या होता है, हर महीना एक तय डेट के अंदर जमा कराना होता है, जो आपके अकाउंट से कंट्रीब्यूशन वो डिडक्ट करता है और उतना ही पैसा वो अपने तरफ से जमा कराता है। अगर आपने अपना यूएएन नंबर जनरेट कर रखा है और मोबाइल के साथ अटैच कर रखा है तो उसका मैसेज आपको हर महीने आ जाएगा। इससे आपको ये पता चल पाएगा कि आपका पैसा सही तरीके से जमा हो रहा है कि नहीं हो रहा है। और तो और आप ऑनलाइन जा कर के पासबुक में भी देख सकते हैं कि आपकी कितनी एंट्रियाँ है और टोटल कितने पैसे हुए, सारा कुछ दिखता है। इसके बारे में भी हम आगे बात करेंगे। और जैसा कि मैंने PF के बारे में बताया, इससे संबंधित कोई भी सवाल हो तो नीचे आप कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा जवाब देने की। जैसे जैसे आपके कमेंट्स की संख्या बढ़ती जा रही है मैं उसका जवाब नहीं दे पा रहा हूं, उसके लिए क्षमा चाहता हूं। लेकिन हमारी हर संभव कोशिश होगी कि हम हर साथी के सवाल का जवाब दें। अगर आप जानना चाहते हैं PF से संबंधित कंप्लेन कैसे करें, कहाँ करें, किन किन मैटर पे कंप्लेन करना चाहिए और किन किन मैटर पे क्या क्या प्रावधान है कंप्लेन करने का और किस तरीके से किसके पास कंप्लेन करना है, इस सारी बातों की जानकारी लेना चाहते हैं तो नीचे आप कमेंट बॉक्स में लिख करके बताएंगे तो हम उसके बारे में भी आपको जानकारी प्रदान करेंगे। आपको बताते हुए काफ़ी खुशी हो रही है कि काफ़ी मेहनत करके हमने इस बैकग्राउंड को लगाया है पीछे। कैसा लगा ये भी कमेंट करके आप बताइएगा। अब आप लोगों से विदा लेता हूँ, जल्द ही एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ मिलूंगा। आप इसको लाइक और शेयर ज़रूर करेंगे। धन्यवाद।